Hello friends, welcome to my channel. अगर आप भी परेशान हैं कि आपके बाल झड़ रहे हैं या बालों की ग्रोथ नहीं हो रही है तो आज मैं आपके लिए एक ऐसा diy shampoo लाई हूँ जिससे आपके बालों की सारी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। तो इसके लिए हमें लेना है आंवला रीठा shikakai, जो कि बालों के लिए वरदान है। आज मैं आपको बताने वाली हूँ कि इसमें सिर्फ एक चीज़ मिलाकर लगाने से आप अपने लिए एक बेहतरीन क्लींजर तैयार कर सकते हैं। तो सबसे पहले हमें लेना है दो चम्मच आंवला। ये विटामिन सी से भरपूर होता है और बालों को काला करता है। नेक्स्ट हमें इसमें डालना है एक चम्मच रीठा पाउडर। फिर हम इसमें डालेंगे एक चम्मच shikakai powder. आप अपने बालों के लेंथ के अकॉर्डिंग इसकी क्वांटिटी बढ़ा सकते हैं। अब हमें इसमें पानी डालकर इसका पतला घोल तैयार कर लेना है। रीठा में एंटीबैक्टीरियल और एंटी इन्फ्लेमेटरी गुण होता है, ये हमारे स्कैल्प को क्लीन करता है। shikakai का यूज़ बालों को घना, मुलायम और काला बनाने के लिए किया जाता है। ये स्कैल्प से नेचुरल ऑयल को निकाले बिना बालों को क्लीन करता है। अब हमें इस घोल को ढक के रख देना है। मॉर्निंग में आप देखेंगे तो इसका कलर बिल्कुल डार्क ब्राउन हो जाएगा और इसमें हल्की सी थिकनेस भी आ जाएगी। तो चलिए अब इसे बनाने का नेक्स्ट प्रोसेस करते हैं। अब हमें लेना है एक लोहे की कढ़ाई या पैन, आप कोई भी लोहे का बर्तन ले सकते हैं और उसमें इस घोल को डाल देना है और ऊपर से आधा ग्लास पानी मैं इसमें और ऐड कर रही हूँ और इसको आपको स्लो आंच में धीरे-धीरे पकाना है। सिर्फ दो मिनट के लिए आप इसे पका लेंगे तो इसका कलर बिल्कुल चेंज हो जाएगा और ठंडा होने पे ये बिल्कुल ब्लैक कलर का हो जाएगा। केमिकल वाले शैम्पू अगर आप यूज़ करते हैं ना तो उसके बाद आपको कंडीशनर करने की ज़रूरत पड़ती है, लेकिन इस शैम्पू से अगर आप अपने बाल को क्लीन करेंगे तो आपको किसी भी तरह का कोई भी कंडीशनर यूज़ करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। रीठा में नेचुरल क्लीनिंग प्रॉपर्टीज़ होती है जो बालों की जड़ों में जमा तेल और गंदगी को साफ़ करती है। देखिए पकते पकते इसका कलर चेंज हो जा रहा है और इसमें थोड़ा-थोड़ा झाग भी आ रहा है। इसमें केमिकल वाले शैम्पू जितना झाग नहीं आएगा, तो आप इसका मतलब ये मत समझिए कि इससे आपके बाल क्लीन नहीं होंगे। इससे आपका नेचुरल ऑयल निकले बिना आपके बाल क्लीन हो जाएंगे और आपके बालों की कई ढेर सारी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। अगर आपके पास टाइम नहीं है, आप इसे मतलब रेगुलर यूज़ नहीं कर पा रहे हैं, तो आप इसे मंथ में अगर दो बार भी इस तरह बनाकर लगा लेंगे ना तो आपके बालों का टूटना बंद हो जाएगा और आपके ग्रे हेयर भी धीरे-धीरे कवर होने लगेंगे। इसको पूरी तरह ठंडा करने के बाद अब हमें डालना है इसमें दो चम्मच बेसन। बेसन में प्रोटीन और आयरन भरपूर मात्रा में होता है और ये जितना हमारे फेस के लिए यूज़फुल है उतना ही हमारे बालों के लिए भी यूज़फुल है। ये बालों को डीप क्लीन करता है और बालों में एक अच्छी सी शाइन ऐड करता है। अगर आपको प्रॉब्लम है कि आपके बाल टूट रहे हैं तो बेसन, बेसन लगाने से आपके बालों का टूटना भी बंद हो जाएगा।
ये हमारे बालों को बिल्कुल सॉफ्ट और मुलायम कर देता है। अब हमारा शैम्पू बनकर तैयार हो गया है। इसे हमें अपने बालों में अप्लाई करना है। तो चलिए मैं बताती हूँ इसे आपको कैसे लगाना है। इसे आपको अपने पूरे जड़ों से लेके पूरी लेंथ में अच्छे से लगाना है और 20 से 25 मिनट के लिए रखना है। अगर आपके पास टाइम है तो आप इसे एक घंटे भी अपने बालों में लगा रहने दें। उसके बाद आपको नॉर्मल वाटर से अपने बालों को वॉश कर लेना है। इसको करने के बाद आपको कंडीशनर की भी ज़रूरत नहीं होगी। फर्स्ट वॉश में ही आपको अपने बालों पे इसका फ़र्क नज़र आने लगेगा। आपके बाल स्ट्रेट भी हो जाएंगे। ये देखिए मैंने बालों को वॉश किया और मैं सनलाइट में आपको बाल दिखा रही हूँ। मैंने कोई भी कंडीशनर यूज़ नहीं किया है। और फ्रेंड्स, वीडियो पसंद आया हो तो लाइक कीजिए और इसी तरीके की यूज़फुल वीडियोज़ के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। Bye bye.